हेलो गाइस, इस वीडियो में हम लोग Article 25 के बारे में जानेंगे। Article 25 जो है right to freedom of religion से के अंतर्गत आता है, जो हमारे फंडामेंटल राइट के अंदर में इसके बारे में एक्सप्लेन किया गया है। Right to freedom of religion जो है वो Article 25 से 28 तक इसके बारे में वर्णन किया गया है, जिसमें धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार के बारे में हम लोग डिटेल में कवर करेंगे। Article 25 जो है वो हमें एक तरह से अधिकार देता है कि हम अपने जो भी धर्म है, जिस भी धर्म के लोग जो है यहाँ पे आपके भारत में रह रहे हैं, वो अपने तरीके से उस धर्म को पूरी तरह से सेलिब्रेट कर सकते हैं, प्रोपेगेट कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। उसको लेकर के ये अनुच्छेद 25 जो है उनको ये राइट जो है वो प्रोवाइड करता है। देखिए, भारत एक डाइवर्स कंट्री है, यहाँ पे हर तरह के धर्म के लोग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, जैन हो, हर तरह के लोग स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे और वो अपने अपने तरीके से अपने धर्म को वो क्या करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, पूजा करते हैं, प्रोफेस करते हैं, ठीक है, वो सारे चीज़ें अपने तरीके से उसको एंजॉय करते हैं। तो ये जो आज़ादी है, ये आज़ादी आपको सिर्फ भारत में ही इतने बड़े लेवल पे अच्छे तरीके से हर धर्म को यहाँ पे इस राइट्स के तहत प्रोवाइड की जाती है। ऐसे बहुत सारे देश आपको देखने को मिलेगा जहाँ पे हर एक लोग अपने तरीके से बाकी धर्म को लेकर के एंजॉय नहीं कर सकते। बाकी जैसे मैं रसिया की मैं बात करूँ तो रसिया में जो अगर दूसरे धर्म के लोग आप यहाँ पे देख सकते हैं तो वहाँ पे उनको पूरी तरह से ओपनली में एंजॉय करने के राइट्स नहीं है अपने रिलीजन को लेकर के। तो उसी को लेकर एक मैं कहता हूँ कि हमारा देश जो है वो एक तरह से बहुत ही अच्छा देश है, डाइवर्स कंट्री आपको देखने को मिलेगा, हर एक तरह का राइट जो है यहाँ पे आम नागरिक को यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। और सबसे बड़ी बात है, ये जो right to freedom of religion भी है, ये भी एक तरह से सिटीजन के साथ साथ नॉन सिटीजन के लिए भी यहाँ पे एक तरह से ये एप्लीकेबल होता है। इस, आ, इस राइट के तहत यहाँ पे हर एक पर्सन को यहाँ पे समान अधिकार यहाँ पे दिया गया है कि वो अपने धर्म को, धर्म को पूरी तरह से अबाध रूप से मना सके, आचरण कर सके और प्रचार करने का समान हक जो है वो अनुच्छेद 25 जो है उनको यहाँ पे देता है। सभी व्यक्तियों को यहाँ पे ये सारे अधिकार जो है वो ये अधिकार उनको प्रोवाइड किए जाते हैं। तो अंतःकरण के साथ साथ धर्म के अबाध रूप से मनाने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता जो है वो अनुच्छेद 25 में इसके बारे में जिक्र किया गया है। कॉन्साइंस की अगर हम लोग बात करें, फ्रीडम ऑफ कॉन्साइंस का मतलब क्या हो गया, अंतःकरण। अंतःकरण मतलब कोई भी व्यक्ति किसी भी तरह से किसी भी भगवान को यहाँ पे पूजा करने को लेकर के वो अपने में स्वतंत्र है, चाहे वो किसी वस्तु को लेकर के हो, किसी भी रूप में किसी भी भगवान को वो अपने तरीके से यहाँ पे आ, उनको पूज सकता है, उनकी पूजा कर सकता है, उनको अपना सकता है और किसी भी तरह से उनको यहाँ पे क्या किया जा सकता है, ये आज़ादी यहाँ पे Article 25 के तहत उनको यहाँ पे दी जाती है। अपने भगवान को लेकर के, चाहे किसी को भी लेकर के, वो उनको पूरी तरह से आज़ादी है, वो उनके प्रति अपने श्रद्धा जो है वो व्यक्त कर सकता है। इसके साथ साथ अगला जो है राइट टू प्रोफेस है। राइट टू प्रोफेस क्या करता है, किस कोई भी व्यक्ति ही क्यों ना हो, उनको यहाँ पे एक तरह से ओपनली और फ्रीली वो अपने विश्वास को यहाँ पे क्या कर सकते हैं, धार्मिक विश्वास को और आस्था को सार्वजनिक और बिना भय के घोषणा करने का अधिकार जो है वो मनाने का ये अधिकार यहाँ पे Article 25 के तहत उनको यहाँ पे दिया जाता है। हर एक व्यक्ति को अपने धार्मिक विश्वास और आस्था की यहाँ पे अधिकार के रूप में यहाँ पे अपने उसी को लेकर के ये अधिकार उनको यहाँ पे सार्वजनिक तौर पर प्रोवाइड किया जाता है। तीसरा जो इसके अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा आचरण का अधिकार, यानी आप इसको किसी भी तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं। अपने जो धर्म की जो पूजा है, पूजा या हो गया, जो रिचुअल्स हो गए, जो जिस तरह से आप हर अपने धर्म को एंजॉय करते हैं, अपने पर्व को एंजॉय करते हैं, उस तरह से आप यहाँ पे पूरी तरह से अपने रिचुअल्स को, वर्शिप्स को आप यहाँ पे कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं। जिस तरह से आप, आप इसको अपनी आस्था को, विचारों को यहाँ पे प्रदर्शन करने की यहाँ पे ये स्वतंत्रता जो है वो यहाँ पे इसके तहत प्रोवाइड की जाती है। ठीक है, हर एक लोग को अपने तरीके से यहाँ पे आ, अपने धर्म की प्रैक्टिस करने को लेकर के ये अधिकार जो है अनुच्छेद 25 के तहत यहाँ पे उनको प्रोवाइड किया जाता है। इसके साथ साथ आप प्रोपगेट भी कर सकते हैं, प्रसार भी कर सकते हैं अपने धर्म के बारे में, अपनी आस्था के बारे में आप दूसरों को प्रचार भी कर सकते हैं, बता भी सकते हैं। ठीक है, इसके सिद्धांत के बारे में आप दूसरों को एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का बात यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते कि वो आपके धर्म में कन्वर्ट हो सके। ये बहुत बड़ी बात यहाँ पे बोली जा रही है। ये अनुच्छेद 25 के तहत ही बदला जा रहा है कि आपके पास पूरा अधिकार है कि आप अपने धर्म को लेकर के आप दूसरों को बता सकते हैं। राइट टू प्रोपगेट, आपके पास ये अधिकार आपको दिया गया है कि आप अपने धर्म की आस्था को लेकर के, अपनी पूजा को लेकर के, अपनी व्यवस्था को लेकर के, आपके जो किस तरह के प्रोसेस होते हैं उन सभी के बारे में एजुकेशनल आप चीज़ों, इन्फॉर्मेशन आप दूसरों के साथ प्रसार कर सकते हैं, लेकिन आप किसी को फोर्सफुली कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं अपने रिलीजन को लेकर के। ये भी बात यहाँ पे कही जा रही है। अगर मैं एग्जांपल लूँ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का, तो वो बेसिकली बाद में अंत, अपने अंतिम दिनों में वो फिर बाद में उन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था, बुद्धिस्ट में कन्वर्ट हो गए थे। तो ये उनकी अपनी चॉइस थी, ध्यान से समझिएगा। अगर आप अपने चॉइस से कोई पर्सन जो है वो अपने चॉइस से अगर किसी धर्म में परिवर्तन होना चाह रहा है, वो एक अलग केस हो गया, लेकिन कोई भी किसी को फोर्सफुली कन्वर्ट करने के लिए प्रेशराइज नहीं कर सकता, ये बात यहाँ पे कही जा रही है। ठीक है, forcible conversion impinging on the freedom of conscience guaranteed to all the person alike, यहाँ पे ये बात कही जा रही है। यानी सभी समान व्यक्तियों के लिए सुनिश्चित अंतःकरण की स्वतंत्रता का अतिक्रमण यहाँ पे किया जाता है। जबरदस्ती किया गया कि धर्मांतरण जो है वो यहाँ पे यहाँ पे नहीं होगा, ये बात यहाँ पे कही जा रही है। तो ये सारी चीज़ें जो है ये अनुच्छेद 25 में केवल धार्मिक विश्वास को ही नहीं बल्कि धार्मिक आचरणों को भी यहाँ पे क्या करता है, समाहित करता है, ये ध्यान रख सकते हैं। ये सारे रिलीजियस प्रैक्टिस के साथ साथ जो रिलीजियस ब्रीफ है उसको भी यहाँ पे Article 25 जो है वो क्लियर करता है, ये ध्यान रख सकते हैं। इसके साथ साथ ये जो अधिकार है वो सिटीजन के लिए भी है और नॉन सिटीजन के लिए भी अवेलेबल है, यानी दोनों के लिए, चाहे वो नागरिक हो, भारत का नागरिक हो या गैर नागरिक हो, ये अधिकार उनके लिए भी उपलब्ध है। ठीक है, तो ये था Article 25। I hope आपको ये समझ में आया होगा, अच्छे से इसको समझते हुए चलिएगा। स्वतंत्रता का अधिकार है जिसका 25 अनुच्छेद हम लोगों ने अभी कवर किया। इसके साथ साथ अभी जो है छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस भी है, वो भी आपका धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार से ही रिलेटेड है, उसको हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए और बाकी लोग को भी इन्वाइट कीजिए। आपको ये आर्टिकल का सीरीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। प्रीवियस अगर आर्टिकल्स आपने नहीं कवर किया होगा तो यहाँ वीडियो का प्लेलिस्ट आपको आ रहा है, तो उसको जाकर के आप कनेक्ट कर लीजिए, देख लीजिए और एक तरह से नोट्स बनाते हुए चलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।